श्री कृष्ण कहते हैं कि अगर जिंदगी में गुलाब की तरह खिलना है तो कांटों से तालमेल की कला सीखनी होगी। ये कभी मत सोचो कि आप कुछ नहीं कर सकते। हाँ, आप सब कुछ नहीं कर।
आप लोग में से बहुत लोग कमेंट कर रहे थे कि akela insaan चैनल के जैसे वीडियो एडिटिंग और वॉइस बनाना सिखाओ। तो आज के इस वीडियो पे मैं आप लोगों को बिल्कुल सेम टू सेम इन्हीं के चैनल के जैसा वीडियो एडिटिंग और वॉइस ओवर करने के लिए सिखाने वाला हूं, जैसा कि अभी आपने इस वीडियो के स्टार्टिंग में देखा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस टाइप का कंटेंट कितना जल्दी ज्यादा वायरल हो रहा है। यहाँ पे इन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने चैनल पे अड़तीस वीडियोस अपलोड करे हैं और इनका सब्सक्राइबर हो चुका है एक लाख पच्चीस हजार। बात कर लेते हैं इनके वीडियोस पे व्यूज की, तो देख सकते हो यहाँ पे इनके वीडियोस पे मिलियंस और लाखों में व्यूज आ रहे हैं। तो आप भी इस तरीके का कंटेंट वीडियोस बना करके अपने चैनल को जल्दी से जल्दी वायरल कर सकते हो। तो अब बात कर लेते हैं कि इस टाइप का वीडियोस बनाने के लिए क्या क्या चीजें जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको चाहिए एक background video, background music and background photos. तो इन सब को कहां से डाउनलोड करना है वो सब कुछ मैं इसी वीडियो पे आप लोग को बताने वाला हूं। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो पे बने रहो और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फोटो को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है अपना प्ले स्टोर एंड यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है इमेज सर्च मैन। तो आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। इसकी मदद से हम लोग नो कॉपीराइट फोटोज को डाउनलोड करेंगे, जिससे कि हमारे चैनल पे कभी भी कोई भी फ्यूचर में स्ट्राइक वगैरह ना आए। तो सिंपली आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है एंड then आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे सर्च बार पे लिखना है Krishna Mahabharat P N G images, ये लिख करके आपको सर्च कर देना है। तो आपके सामने बहुत सारे इमेजेस आ जाएंगे एंड ये सारे के सारे इमेजेस नो कॉपीराइट है। यहाँ से आप किसी भी इमेज को डाउनलोड करके इजीली अपने चैनल पे यूज कर सकते हो। तो सिंपली आपको यहाँ से जो भी इमेज वगैरह अच्छा लगता है उसको आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाला इमेज डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो इस इमेज को मैंने सेलेक्ट करा। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ डाउनलोड का ये ऑप्शन दिख जाता है, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो ये इमेज आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसके बैकग्राउंड में व्हाइट कलर है, ये पी एन जी इमेज नहीं है। अगर आप लोग इस टाइप के इमेजेस डाउनलोड करते हो जो कि पहले से पी एन जी फॉर्मेट में नहीं है, तो आपको इसका बैकग्राउंड रिमूव करना होगा। तो बैकग्राउंड को रिमूव करने के लिए सिंपली आपको ओपन कर लेना है अपना क्रोम ब्राउजर एंड आपको यहाँ पे सर्च कर देना है रिमूव बी जी, ये लिख करके आपको सिंपली सर्च कर देना है। तो आपके सामने ये फर्स्ट वाला जो वेबसाइट खुल करके आया है रिमूव बैकग्राउंड, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो सिंपली आपको यहाँ अपलोड इमेज पे क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो आपसे अलाउ करने के लिए बोलेगा, तो सिंपली अलाउ कर देना एंड आपका गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाएगा।
तो सिंपली आपको यहाँ पे ब्राउज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड आप लोगों ने जो इमेज अभी डाउनलोड करा उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करोगे तो थोड़ा सा ये अपलोडिंग लेगा एंड थोड़े ही देर में आपके बैकग्राउंड को ये रिमूव कर देगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अभी व्हाइट कलर का बैकग्राउंड लगा हुआ था, अभी हमारा बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। तो सिंपली थोड़ा सा इसको इस तरीके से स्क्रॉल करना तो आपको यहाँ डाउनलोड का ये ऑप्शन दिख जाएगा। तो इस पे आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से हम लोगों ने सीख लिया कि इमेज सर्च मैन से आपको कोई सा भी इमेज डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अगर उसका बैकग्राउंड रिमूव करना है तो आपको रिमूव बीजी पे चले आना है एंड यहाँ पे फोटो को अपलोड करके उसका बैकग्राउंड हटा लेना है एंड then इस फोटो को डाउनलोड कर लेना है। तो ये तो हो गया फोटो वाला प्रोसेस हम लोग का यहाँ से फिनिश। अब हम लोगों को चाहिए बैकग्राउंड वीडियोस जो कि हम लोग अपने वीडियो में यूज करेंगे। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ सर्च बार पे क्लिक करना है एंड आपको टाइप कर देना है पिक्साबे। ये लिख के सर्च करोगे तो आपके सामने ये वाला वेबसाइट ओपन होकर के आ जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो हम लोग को यहाँ से वीडियोस डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले यहाँ जो ऑल इमेजेस लिखा हुआ है इस पे आपको क्लिक करना है एंड आपको यहाँ से वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने वीडियो को सिलेक्ट कर दिया एंड आपको यहाँ पे सिंपली सर्च फॉर वीडियोस पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे टाइप कर देना है गैलेक्सी। ये लिख करके आपको सिंपली सर्च कर देना है। सर्च करोगे तो देख सकते हो आपके सामने उसी टाइप का बैकग्राउंड वीडियोस बहुत सारे निकल करके आना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ से वन बाय वन करके इन सारे वीडियोस को डाउनलोड कर लेना। अगर आप इन वीडियोस को वन बाय वन डाउनलोड नहीं करना चाहते तो मैंने यहाँ से ऑलरेडी आप लोगों के लिए डाउनलोड कर लिया और मैंने अपने टेलीग्राम पे इसको अपलोड कर दिया है। तो वहां से जाकर के ओनली वन क्लिक में आप ये सारे वीडियोस डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वहां से डाउनलोड जाकर के कर लेना। और अगर आप लोग यहीं से इस वीडियोस को डाउनलोड करना चाहते हो तो एज एग्जांपल मैं एक वीडियो को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। मान करके चलो आपको ये वीडियो डाउनलोड करना है तो इस पे आपको क्लिक कर देना। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस ये ओपन हो जाएगा। और डाउनलोड करने से पहले अगर आप इसको प्ले करके देखना चाहते हो कि किस टाइप का ये वीडियो है तो सिंपली आपको यहाँ प्ले का ये बटन दिख जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो इस तरीके का इफेक्ट वाला ये बैकग्राउंड वीडियो है। अगर आप लोग को पसंद आता है तो सिंपली आपको यहाँ फ्री डाउनलोड का ये ऑप्शन दिख जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो आपसे ये रिजोल्यूशन पूछेगा, तो जो भी यहाँ पे हाई रिजोल्यूशन में है उसको सिंपली आपको सेलेक्ट कर लेना है। इससे आपके वीडियो क्वालिटी बेटर आएगा। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो ये वीडियो आपके फाइल मैनेजर में सेव होना स्टार्ट हो जाएगा, आपके गैलरी में सेव होना स्टार्ट यहाँ पे देख सकते हो ये हो चुका है। तो इसी तरीके से आपको जो भी वीडियोस यहाँ से पसंद आते हैं आप उसको डाउनलोड कर लेना।
तो यहाँ पे हम लोगों ने कर लिया अपना सेकेंड स्टेप को भी कंप्लीट, फोटोज भी डाउनलोड कर लिया एंड यहाँ से वीडियोस को भी डाउनलोड कर लिया। अब हम लोगों को चाहिए यहाँ से मोटिवेशनल वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशनल कोट्स। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ सर्च वाले पे क्लिक करना और आपको यहाँ पे टाइप कर देना Shri Krishna motivational quotes in Hindi. अगर आप हिंदी में बनाना चाहते हो तो आप यहाँ से हिंदी लिख देना, अगर आप मराठी में बनाना चाहते हो तो मराठी लिखना, उड़िया में बनाना चाहते हो तो उड़िया लिख देना। जो भी लैंग्वेज आपको बनाना है उस तरीके से आपको यहाँ पे लिख के सर्च कर देना है। सर्च करोगे तो आपके सामने बहुत सारे वेबसाइट्स ओपन होकर के आ जाएंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो बहुत सारे वेबसाइट्स हैं। तो सिंपली आप किसी भी एक वेबसाइट पे क्लिक कर देना तो आपके सामने बहुत सारे कोट्स निकल करके आ जाएंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कोट्स आना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे मैं एक पढ़ के भी सुना देता हूँ, किसी के साथ दुख बांट पाना भी एक तरीके का सुख है। इसी तरीके से आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपके सामने एक और कोट्स आ जाएगा। इसी तरीके से आप नीचे जाते रहोगे तो आपके सामने बहुत सारे कोट्स आते रहेंगे। तो सिंपली जो भी आपको कोट्स यहाँ से अच्छा लगता है उस पर लॉन्ग प्रेस करना है एंड then आपको इस तरीके से सेलेक्ट करके कॉपी कर लेना है। वन बाई वन करके ही यहाँ से कॉपी होगा, एक साथ आप पूरे कोट्स को कॉपी नहीं कर सकते। तो एक को कॉपी करना है एंड then अपना नोटपैड या फिर व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम जहां पे भी आप उसको सेव करना चाहते हो इस तरीके से आपको सेव कर लेना है। यहाँ पे मैंने कुछ कोट्स को सेव करके रखा ऑलरेडी ताकि आप लोग का समय वेस्ट ना हो। तो यहाँ से हम लोग को तीन चीज मिल चुका, फोटोज, वीडियोस एंड ये कोट्स। अब हम लोग को चाहिए बैकग्राउंड म्यूजिक एंड इसका कोट्स का आवाज। तो बैकग्राउंड म्यूजिक भी मैंने अपने टेलीग्राम पे दे रखा है, वहां से भी आप डाउनलोड कर लेना। मैं आप लोग को इसी वीडियो पे दिखाने वाला हूँ कि किस टाइप का बैकग्राउंड म्यूजिक होने वाला है, तो वीडियो पे बने रहो। और इसका आवाज कैसे बनाएंगे इस कोट्स का बिना वॉइस रिकॉर्ड किए, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। और अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना। अब चलते हैं हम लोग अपने वीडियो एडिटिंग की तरफ कि इसको एडिट कैसे करना है। तो एडिट करने के लिए सिंपली आपको अपना काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है एंड आपको यहाँ से रेशियो ले लेना है सोलह रेशियो नाइन, ये वाला रेशियो सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ नीचे क्रिएट पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने आपका गैलरी ओपन हो जाएगा एंड यहाँ से हम लोग को सेलेक्ट कर लेना है वो बैकग्राउंड वीडियो जो कि हम लोगों ने पिक्साबे से डाउनलोड करा था। तो सिंपली उसी फोल्डर में चले जाना है एंड आप लोग यहाँ पे जो भी इमेजेस देख पा रहे हो, वीडियोस देख पा रहे हो, ये सारे के सारे मैंने अपने टेलीग्राम पे दे रखा है, तो वहां से डाउनलोड कर लेना। और अगर किन्हीं को डाउनलोड करने में दिक्कत आ रहा तो ये रहा मेरे इंस्टाग्राम का यूजर नेम आपके स्क्रीन पे, आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर देना तो मैं आपको सिखा दूंगा कि किस तरीके से इसको टेलीग्राम से डाउनलोड करना है। ओके, तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ से मैं इस बैकग्राउंड वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। सेलेक्ट कर लेने के बाद सिंपली आपको ये जो नीचे आया इसी लेयर पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसमें जो जो वीडियोस यहाँ पे आपको बैकग्राउंड दिख रहा है ये सारे के सारे मैंने आपको टेलीग्राम पे दे रखा है, ठीक है।
वहां से आप इसको डाउनलोड कर लेना। तो सिंपली आएंगे इस वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पे, यहाँ पे जहाँ से ये स्टार्ट होता है, यहाँ पे आ जाने के बाद अब हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे श्री कृष्ण भगवान का चक्र। तो चक्र भी मैंने टेलीग्राम पे दे रखा है, वहां से उसको भी आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड कर लेने के बाद अब हम लोग इसको वीडियो में ऐड करेंगे। तो ऐड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ मीडिया पे क्लिक करना है एंड चले जाना उसी फोल्डर में जिस फोल्डर में आपने चक्र को डाउनलोड करके रखा है। तो यहाँ पे देख सकते हो एक चक्र ये वाला रहा एंड यहाँ पे नीचे मैंने तीन चक्र और दे करके रखे हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो जो भी आपको अच्छा लगता है सिंपली उस चक्र को आपको सेलेक्ट कर देना है। सेलेक्ट करोगे तो आपके स्क्रीन पे देख सकते हो ये ग्रीन स्क्रीन में आ चुका है। तो अभी हम लोगों को इसके ग्रीन स्क्रीन को हटाना है, तो इस तरीके से आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड चले आना है क्रोमा की वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे ये क्रोमा की का ये ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सिंपली आपको इसको इनेबल कर देना है। इनेबल जैसे ही करोगे देख सकते हो ग्रीन स्क्रीन ये हमारा हट चुका है। इतना कर लेने के बाद अब हम लोग करेंगे इसके साइज को थोड़ा सा छोटा, ताकि हमारी ये स्क्रीन पे अच्छे से फिट हो चुके एंड आपको यहाँ पे अपने स्क्रीन के बीचों बीच में ला करके इस तरीके से सेट कर देना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। इतना कर लेने के बाद सिंपली आपको यहाँ से एक बार बैक बटन दबा देना है, या फिर कहीं भी आप अपने खाली स्क्रीन पे, यहाँ पे देखो मेरा खाली स्क्रीन है, यहाँ पे मैं एक बार टच कर दूंगा तो वो ऑप्शन हट जाएगा। इतना कर लेने के बाद अब हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे श्री कृष्ण भगवान का इमेज फोटो। तो फोटो को ऐड करने के लिए आएंगे यहाँ लेयर वाले ऑप्शन पे, उसके बाद मीडिया पे जाएंगे एंड आप लोगों ने जो फोटो डाउनलोड जहाँ पे भी करके रखा है, रिमूव बीजी वेबसाइट की मदद से फोटो को बैकग्राउंड हटा करके जो डाउनलोड करा था वहां से इस फोटो को हम लोग को सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरा यहाँ पे ये फोटो है तो सिंपली इस फोटो को मैंने सेलेक्ट कर दिया। तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारा फोटो आ चुका है। लेकिन फोटो हमारा अभी स्क्रीन पे अच्छे से सेट नहीं हो रहा, तो इसको हम लोग थोड़ा सा जूम करेंगे। यहाँ पे आपको अपनी उंगली रखनी है एंड इस तरीके से आपको जूम कर देना है। जहां पे भी आपको ये फोटो देखने में अच्छा लगता हो, जहां पे भी आपका फोटो अच्छे से एडजस्ट हो रहा हो वहां पे रख देना है, कुछ इस तरीके से। अब हम लोगों ने akela insaan के वीडियो पे देखा था कि इस साइड भी श्री कृष्ण भगवान का फोटो रहता है और इस साइड भी फोटो रहता है। तो उस फोटो को ऐड करने के लिए सिंपली आपको यहाँ लेयर पे क्लिक करना है। लेयर पे क्लिक करने के बाद मीडिया पे क्लिक करना है एंड हम लोग फिर से चले जाएंगे उसी फोल्डर में जो फोटो को हम लोग यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं। तो यहाँ से मैं सिंपली इस फोटो को ऐड करना चाहता हूँ, तो मैंने इस फोटो को सेलेक्ट करा। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको इसके साइज को इस तरीके से बड़ा कर लेना है, जहाँ पे भी आपको देखने में अच्छा लगता है, और इस फोटो को यहाँ पर ला करके इस तरीके से आपको रख देना है।
रख लेने के बाद आपके इसके ओपेसिटी को कम करना है, थोड़ा सा इसको हाईलाइट जो ज्यादा है इसको कम करना है। तो उसके लिए इस तरीके से आपको स्क्रॉल डाउन करना है एंड चले आना है आपको यहाँ पे अल्फा ओपेसिटी ये वाले ऑप्शन पे, यहाँ पे ये ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा इस तरीके से हम लोग कम कर देंगे फिफ्टी के आसपास, इस तरीके से। इतना कर लेने के बाद हम लोग यहाँ पे खाली एरिया में एक बार क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हम लोगों ने जो फोटो ऐड करा इसको लेयर को सेलेक्ट करेंगे, देख सकते हो नीचे, एंड इसको अपने पूरे वीडियो पे इस तरीके से आपको अप्लाई कर देना है। जितने भी मिनट का आप अपना वीडियो बनाना चाहते हो, पाँच मिनट दस मिनट, उतना मिनट का इस फोटो को इस तरीके से आपको खींच करके बना देना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड ये जो दूसरा लेयर है फोटो वाला, इसको भी सेम टू सेम इसी तरीके से आपको खींच करके बड़ा कर देना है। इतना कर लेने के बाद देख सकते हो हमारा एक साइड का ये कृष्ण भगवान का फोटो हम लोगों ने ऐड कर दिया और इस साइड का अभी नहीं है। तो सिंपली हम लोग इस फोटो का डुप्लीकेट बनाएंगे। तो डुप्लीकेट बनाने के लिए इस फोटो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको कोने में यहाँ थ्री डॉट दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ डुप्लीकेट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे नीचे देख सकते हो आपका दो दो लेयर बन करके रेडी हो चुका है। एंड then आपको अपनी उंगली यहाँ पे रखनी है ये कृष्ण भगवान वाले फोटो पे, एंड यहाँ से खींच करके इस तरीके से आपको इधर रख देना है। लेकिन जब इधर ला, ला करके रख रहे हैं तो इनका फेस इस साइड दिख रहा है, राइट साइड दिख रहा है। तो इनके फेस को मिरर करने के लिए सिंपली आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करना है एंड आपको चले आना है रोटेट एंड मिररिंग, यहाँ पे ये वाले ऑप्शन पे, इस पे आपको क्लिक करना है एंड आपको जो ये वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो इनका फेस इस साइड का ये हो चुका है। एंड अपने फोटो को जहां पे भी ये देखने में अच्छे लगते हैं वहां पे आपको यहाँ पे रख देना है। इतना कर लेने के बाद सिंपली आपको खाली एरिया में कहीं पे भी क्लिक कर देना है एंड मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। देख सकते हो इस तरीके का हमारा कुछ बैकग्राउंड वीडियोस फोटोज लगा करके ये वीडियो तैयार हो चुका है। अब हम लोगों को चाहिए इसके ऊपर वॉइस कोट्स जो हम लोगों ने कॉपी करा था तो उसका आवाज कैसे बनाए। तो उस टाइप के आवाज को बनाने के लिए सबसे पहले आपको चले जाना है अपने नोटपैड में, जहां पे भी आपने अपने कोट्स को कॉपी करके रखा है उसको सिंपली यहाँ से सेलेक्ट ऑल करेंगे कुछ इस तरीके से एंड आपको यहाँ से सारे कोट्स को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है एंड आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है वॉइस चेंजर फास्ट ट्यूनर, तो आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। तो सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख जाएगा टेक्स्ट टू ऑडियो, यहाँ पे इस पे आपको क्लिक करना है एंड आप लोगों ने जो कोट्स कॉपी करा यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद सिंपली आपको यहाँ लैंग्वेज पे क्लिक करना है एंड then आपको यहाँ से जो भी लैंग्वेज में ये कोट्स चाहिए आपको वो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेता हूँ।
लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेने के बाद सिंपली आपको यहाँ नीचे वॉइस पे क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो आपके सामने नौ तरीके का वॉइस आएगा, तो जो भी आपको अच्छा लगता है यहाँ से आपको सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं किसी भी वॉइस को सेलेक्ट करता हूँ और आपको सुनाता हूँ कि कैसा वॉइस इसका है। तो यहाँ से मैंने पांच नंबर वॉइस को सेलेक्ट करा एंड यहाँ प्ले करते हैं।
हमेशा सपना बड़े से बड़ा देखो, चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुंचोगे। इंसान घर, रिश्ते, दोस्त सब बदलता है, पर फिर भी उदास।
ओके, तो यहाँ पे मैंने आपको एक फीमेल वॉइस सुना दिया है और अभी जब आप इस वॉइस को सुन रहे होगे तो ये एक नॉर्मल वॉइस लग रहा होगा, लेकिन उस तरीके के वॉइस में कैसे इसको एडिट करना है वो भी मैं आपको इसी वीडियो पे बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप akela insaan चैनल के जैसा इसको वॉइस इफेक्ट डाल के बना सकते हो। तो उससे पहले मैं आप लोगों को यहाँ से एक मेल वॉइस भी सुना देता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि इस एप्लीकेशन में किस किस टाइप का वॉइस है। तो यहाँ से मैं तीन नंबर को सेलेक्ट करता हूँ एंड इसको प्ले करता हूँ।
हमेशा सपना बड़े से बड़ा देखो, चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुंचोगे। इंसान घर, रिश्ते, दोस्त सब बदलता है, पर फिर भी उदास क्यों रहता है? क्योंकि वह खुद को नहीं बदलता। भगवान के फैसले पर कभी शक मत करना। अगर सजा मिल रही है तो कोई गलती भी अवश्य हुई होगी। इंसान को परखने की क्षमता बढ़ाए, वरना धोखे खाने के लिए तैयार रहिए।
ओके, तो यहाँ पे मैंने आपको एक मेल और एक फीमेल वॉइस सुना दिया है और इसी तरीके से यहाँ पे नौ वॉइसेस हैं, तो आप लोग वन बाई वन करके ट्राई कर लेना, ठीक है। और अगर आप लोग इस वॉइस में बनाने में इंटरेस्टेड हो तो मैं आप लोगों को बता दूं ये एक पेड एप्लीकेशन है, इसके सर्विसेज यूज करने के आपको सब्सक्रिप्शन लेना होगा। लेकिन अगर आप सब्सक्रिप्शन इसका नहीं ले पा रहे हो किसी कारणवश तो दिए गए इस व्हाट्सएप नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर लेना, इससे एक बेटर ऑप्शन मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा। लेकिन हाँ, जो मैं बेटर ऑप्शंस अवेलेबल करवाने वाला हूँ वो भी फ्री नहीं होने वाला है, लेकिन इसके अपेक्षा आपको बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद जरूर से होने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो जरूर से मुझे कांटेक्ट कर लेना। अब मैं आपको बताता हूं कि इसको उस तरीके का इफेक्ट कैसे डालना है। तो सबसे पहले आपको इसके वॉइस को सेव कर लेना है। तो सेव करने के लिए सिंपली आपको यहाँ नीचे सेव का ये बटन दिखता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो थोड़ा सा ये समय लेगा एंड आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये वॉइस निकल करके यहाँ पे आ चुका है।
चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो
तो सिंपली आपको यहाँ पे नीचे बहुत सारे इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। मैं आपको प्ले करके भी एक दो दिखा देता हूँ।
पहुंचोगे। इंसान घर, रिश्ते, दोस्त।
जैसा कि देखो मैं इसको वॉइस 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 पे क्लिक करा, आवाज चेंज हो गया होगा,
दोस्त सब बदलता है, पर फिर भी उदास क्यों रहता है? क्यों?
कि वह खुद को नहीं बदलता।
देख सकते हो। इस तरीके से आवाज चेंज हो जाना है।
भगवान के।
तो आपको ऊपर के सारे को इग्नोर करना है एंड चले आना इस तरीके से स्क्रॉल करके आपको यहाँ पे ये जो ऑप्शन दिख रहा है ये माइक वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके इसके सेटिंग्स को थोड़ा सा आगे पीछे करना है एंड इस तरीके से इफेक्ट डाल करके बिल्कुल akela insaan चैनल के जैसा आप वॉइस बना सकते हो। तो यहाँ से मैंने कुछ सेटिंग्स यहाँ पे नोट डाउन करके रखे हैं, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो रिवर्ब वाला लाइन है इसको आपको सिंपली फाइव पे कर लेना है इस तरीके से।
एंड ये जो नीचे वाला ये लाइन है इसको सिंपली आपको अट्ठाईस पे ला करके इस तरीके से सेट कर देना है। अट्ठाईस उनतीस पे आपको इस तरीके से रख लेना है, कुछ इस तरीके से। एंड ये जो आपका यहाँ पे इको वाला जो है इसको आपको सेवन पे इस तरीके से ला करके कर देना है, कुछ इस तरीके से। मैं सेवन पे ला करके इसको एडजस्ट कर देता हूँ। सेवन पे लाने के बाद आपका जो ये मिड वाला लाइन है इसको आपको माइनस थर्टी कर लेना है, कुछ इस तरीके से। एंड जो ये आपका लास्ट लाइन है इको वाला, इसको आपको थर्टी सिक्स कर देना है, कुछ इस तरीके से। ये सब सेटिंग्स अप्लाई कर लेने के बाद आपका वॉइस बिल्कुल akela insaan चैनल के जैसा बन जाएगा। बना लेने के बाद सिंपली आपको नीचे यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है। तो ये आपसे आपके फाइल का नेम पूछेगा, तो सिंपली आपको यहाँ से इसको डिलीट कर देना है। एंड मैं इसके लाइंस को नाम दे देता हूँ कोट्स ऑडियो, ताकि जब भी हम अपने फाइल मैनेजर में इसको खोजे तो मिल जाए। इतना कर लेने के बाद सिंपली आपको यहाँ एच डी पे सेलेक्ट कर लेना है एंड आपको यहाँ सेव पे क्लिक कर देना है। तो ये ऑडियो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। अब इसको यूज कैसे करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ एंड किस टाइप का वॉइस बन करके ये रेडी हुआ है वो भी मैं आपको सुनाने वाला हूँ। और हाँ, अगर आप लोग इसको यूज करने में इंटरेस्टेड हो तो जरूर से व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लेना। अब चलते हैं हम लोग अपने काइनमास्टर के अंदर। यहाँ पे हम लोगों ने ये वॉइस बना लिया है। अब हम लोग इसको करेंगे अपने वीडियो में ऐड। तो वीडियो में ऐड करने के लिए स्टार्टिंग पॉइंट पे आपको आ जाना है जहां से वीडियो स्टार्ट होती है। एंड then आपको उस ऑडियो को यहाँ पे लाने के लिए सिंपली आपको यहाँ ऑडियो पे क्लिक करना है। उसके बाद चले आना है, यहाँ पे देखोगे तो फोल्डर्स का ये ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है। एंड then चले आना है आपको यहाँ पे डाउनलोड्स वाले में, जिस भी फोल्डर में आपने ऑडियो को रखा उस फोल्डर में चले जाना। आने के बाद सिंपली आपको यहाँ से बहुत सारे बैकग्राउंड म्यूजिक्स वगैरह भी मिल जाते हैं। मैं आपको यहाँ पे कोई सुना देता हूँ, आप लोग यहाँ पे सुन सकते हो। देख सकते हो इस तरीके का बहुत सारा बैकग्राउंड म्यूजिक मैंने अपने टेलीग्राम पे ये सारे म्यूजिक्स दे रखे हैं। तो अगर आप लोगों को ये बैकग्राउंड म्यूजिक चाहिए तो वहां से आप इसको जाकर डाउनलोड कर लेना। तो सिंपली मैं इसको यहाँ से ऐड करता हूँ एक बैकग्राउंड म्यूजिक को। एंड मैंने जो ऑडियो बनाया कोट्स ऑडियो, ये देख सकते हो यहाँ पे हमारा ये आया हुआ है। तो सिंपली इसको भी ऐड करने के लिए ये कोट्स ऑडियो पे क्लिक करेंगे।
हमेशा सपना बड़े से बड़ा देखो, चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुंच।
क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ये प्लस का ऑप्शन दिख जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो ये हमारे वीडियो में ऐड हो जाएगा। यहाँ पे नीचे देख सकते हो ऐड हो चुका है। ऐड कर लेने के बाद सिंपली आपको यहाँ ऊपर कोने में कट का दिखता है, कट पे क्लिक कर देना है। अब मैं यहाँ से इसको प्ले करके आप लोग को सुना देता हूँ कि किस टाइप का ये बन करके रेडी हुआ है। तो यहाँ से मैं इसको प्ले करता हूँ।
हमेशा सपना बड़े से बड़ा देखो, चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुंचोगे। इंसान
यहाँ पे आप लोग सुन सकते हो, यहाँ पे ये बैकग्राउंड म्यूजिक थोड़ा सा लाउड है, ज़्यादा तेज है, तो बैकग्राउंड म्यूजिक को थोड़ा सा हम लोग कम करेंगे। तो कम करने के लिए सिंपली आपको बैकग्राउंड म्यूजिक वाले लेयर को सेलेक्ट करना है, फाइल को यहाँ नीचे देख सकते हो। सेलेक्ट करने के बाद आपको चले आना है यहाँ मिक्सर पे, मिक्सर पे क्लिक करेंगे एंड then ये जो हंड्रेड है इसको हम लोग कम कर लेंगे कुछ फिफ्टी के आसपास, कुछ इस तरीके से आपको इसको कर लेना। एंड ये सारे बैकग्राउंड म्यूजिक पे काम नहीं करेगा, फिफ्टी के आसपास आप जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक ले रहे हो उसके हिसाब से आपको इसको एडजस्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने फिफ्टी कर दिया एंड मैं बैक करता हूँ और आपको प्ले करके सुना देता हूँ।
हमेशा सपना बड़े से बड़ा देखो, चांद नहीं मिला तो क्या हुआ, आसमान तक तो पहुंचोगे। इंसान घर, रिश्ते, दोस्त सब बदलता है।
तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से हमारा वीडियो बन करके रेडी हो चुका है। अब इसको अपने गैलरी में लाने के लिए सिंपली आपको ये कोने में ये एरो का बटन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से रिजोल्यूशन टेन एटी पी पे सेलेक्ट कर लेना एंड आपको सिंपली यहाँ सेव एज वीडियो पे क्लिक कर देना है। तो ये वीडियो हमारे गैलरी में सेव होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये था एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। वीडियो में कुछ भी देखने को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।